प्रिय दर्शकों नमस्कार, आइए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के ईआरडब्ल्यू पाइप प्लांट ने नया उच्चतम एक दिवसीय उत्पादन दर्ज कर उनतालीस साल के रिकॉर्ड को तोड़ा। SAIL के जल संरक्षण माह के पालन के एक भाग के रूप में RSP में जागरूकता कार्यक्रम आयोजित और आज़ादी का अमृत महोत्सव की कड़ी में आज के व्यक्तित्व हैं पद्मश्री गीता महालिक। अब समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP के ईआरडब्ल्यू पाइप प्लांट ईआरडब्ल्यूपीपी ने 25 सितंबर 2022 को पाँच सौ बावन टन पाइप का उत्पादन कर उनतालीस साल के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है, जो अब तक का सर्वाधिक एक दिवसीय उत्पादन रहा है। 24 मार्च उन्नीस सौ तिरासी को यूनिट का पहला सबसे अच्छा एक दिवसीय उत्पादन 542 टन था। RSP के निदेशक प्रभारी डीआईसी श्री अतानु भौमिक ने 26 सितंबर को कर्मी समूह को बधाई देने के लिए ईआरडब्ल्यूपीपी का परिदर्शन किया। उनके साथ कार्यपालक निदेशक वर्क श्री एस आर सूर्यवंशी भी थे। रिकॉर्ड तोड़ने वाले प्रदर्शन पर अपार खुशी व्यक्त करते हुए डीआईसी ने कहा, उत्कृष्ट निष्पादन बेहतर काम करने का परिणाम है और यह कर्मी समूह की गहरी प्रतिबद्धता और समर्पित प्रयासों को दर्शाता है। उन्होंने ब्रेकडाउनों को रोकने पर जोर दिया। डीआईसी ने कर्मी समूह से उत्पादन को अनुकूलित करने के लिए गति बनाए रखने के लिए उत्साही प्रयास करने का भी आग्रह किया, जो बदले में लागत में कमी लाएगा। श्री सूर्यवंशी ने अपने बधाई संबोधन में कहा कि लगभग चार दशक पुराने रिकॉर्ड को तोड़ने का तात्पर्य यह है कि यदि दृढ़ संकल्प के साथ कार्य किया जाए तो कुछ भी हासिल किया जा सकता है। उन्होंने विभाग को उत्कृष्टता जारी रखने और अन्य इकाइयों के लिए सफलता को तरंगित करने का आह्वान किया। उल्लेखनीय है कि उत्पादन योजना एवं नियंत्रण, अनुसंधान एवं नियंत्रण प्रयोगशाला, कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी तथा यातायात एवं कच्चा माल विभाग तथा अन्य सभी संबंधित एजेंसियों के समन्वित सहयोग से पाइप प्लांट के सामूहिक प्रयासों से यह उपलब्धि हासिल की गई है। यार्ड में HR coiling, charging, processing, testing और तैयार पाइप स्टैकिंग की उत्पादन श्रृंखला में कॉइल्स की उपलब्धता सुनिश्चित करने से लेकर सुचारू लॉजिस्टिक तथा सावधानीपूर्वक योजना और निष्पादन की प्रक्रिया तय की गई थी। पाइप प्लांट ईआरडब्ल्यू के विद्युत और यांत्रिक रखरखाव ने अधिकतम उपकरण उपलब्धता और शून्य विलंब को बनाए रखने के लिए अथक प्रयास किया।
श्री गुरमिंदर सिंह, महाप्रबंधक प्रभारी पाइप प्लांट ने संबंधित विभागों को उनके अडिग समर्थन के लिए धन्यवाद दिया, जिसने रिकॉर्ड बनाने में मदद की। उन्होंने शीर्ष प्रबंधन को उनके सक्षम मार्गदर्शन के लिए धन्यवाद दिया और उन्हें आश्वासन दिया कि विभाग उम्मीदों पर खरा उतरने के लिए अथक प्रयास करेगा। इस अवसर पर अनेक मुख्य महाप्रबंधक, संयंत्र के वरिष्ठ अधिकारी, बड़ी संख्या में कर्मचारियों के साथ साथ पाइप संयंत्रों और संबंधित विभागों के अधिकारी उपस्थित थे। 26 सितंबर 2022 को जल संरक्षण माह के उपलक्ष्य पर आयोजित जागरूकता कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में अपना संबोधन देते हुए SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP के कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री पी के शतपथी ने कहा, यह हमारी जिम्मेदारी है कि हम पानी को संरक्षित करें जो दुर्लभ होता जा रहा है। इस अवसर पर सिविक सेंटर में जल प्रबंधन विभाग और कार्मिक विभाग एवं RSP के नगर विभाग द्वारा समारोह का आयोजन किया गया। RSP के महाप्रबंधक प्रभारी कार्मिक एवं प्रशासन श्री वीरेंद्र कुल्लू कार्यक्रम के विशिष्ट अतिथि थे, जबकि सहायक professor NIT Rourkela doctor S K Mohammad Ekwinuddin मुख्य वक्ता थे। इस अवसर पर महाप्रबंधक प्रभारी नगर सेवाएं श्री पी के दास, महाप्रबंधक प्रभारी कार्मिक वर्क्स श्री धीरेन्द्र मिश्र और संयंत्र के कई अन्य वरिष्ठ अधिकारी और कर्मचारी, उनके जीवन साथी, RSP द्वारा चलाए गए स्कूल के छात्र और माता-पिता इस अवसर पर उपस्थित थे। कार्यक्रम का शुभारंभ गणमान्यों द्वारा दीप प्रज्वलित कर किया गया। हमारे दैनिक जीवन में पानी के महत्व पर विचार विमर्श करते हुए कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन ने कहा कि पानी की उपस्थिति जीवन की उपस्थिति का संकेतक है और हम अपने जीवन के लिए इसके महत्व को रेखांकित करने के लिए जल संरक्षण माह मना रहे हैं। अपनी समापन टिप्पणी में कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन ने सभा को पानी के विवेकपूर्ण उपयोग के बारे में जागरूकता पैदा करने का आह्वान किया। सहायक professor NIT Rourkela doctor S K Mohammad Ekwinuddin ने अपने संबोधन में पानी की कमी और बर्बादी के संबंध में दुनिया के सामने आने वाले विभिन्न मुद्दों पर विस्तार से बताया। उन्होंने सही दृष्टिकोण प्रदर्शित करने और पानी की बर्बादी को रोकने की आवश्यकता को भी रेखांकित किया। गणमान्यों ने इस अवसर पर छात्रों के लिए आयोजित विभिन्न कार्यक्रमों के विजेताओं को पुरस्कार भी प्रदान किए। आयोजन में RSP द्वारा संचालित स्कूलों और कॉलेज के छात्रों के लिए प्रश्नोत्तरी, पेंटिंग प्रतियोगिता शामिल थी। प्रारंभ में महाप्रबंधक प्रभारी जल प्रबंधन विभाग श्री देवजीत राभा ने स्वागत भाषण प्रस्तुत किया और जल संरक्षण के महत्व पर अंतर्दृष्टि प्रदान की। RSP के महाप्रबंधक प्रभारी कार्मिक एवं प्रशासन श्री वीरेंद्र कुल्लू ने धन्यवाद ज्ञापित किया। प्रबंधक कार्मिक सुश्री संगीता एम सिंदूर ने समारोह का संचालन किया।
आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के उपलक्ष्य में SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र ओडिशा के कुछ प्रसिद्ध और कुछ कम जाने माने हस्तियों पर समाचारों की ये कड़ी प्रस्तुत कर रहा है। आज के व्यक्तित्व है पद्मश्री गीता महालिक। 1948 में ओडिशा के कोरापुट में जन्मी श्रीमती गीता महालिक ने स्वर्गीय देव प्रसाद दास के अधीन ओडिसी नृत्य में प्रशिक्षण लिया और गुरु मायाधर राउत के मार्गदर्शन में अपनी कला को और निखारा। वे अपनी पीढ़ी की प्रमुख ओडिसी नर्तकियों में से एक हैं और उन्होंने देश और विदेश में बड़े पैमाने पर प्रदर्शन किया है। उन्होंने संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार की एक वरिष्ठ फेलोशिप द्वारा समर्थित ओडिसी नृत्य पर शोध किया है। उन्हें ओडिसी नृत्य में योगदान के लिए 2009 में केंद्रीय संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार, 2012 में ओडिशा संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार और 2014 में पद्मश्री सम्मान प्राप्त हुए। इसके साथ ही आज के हिंदी समाचार यहीं समाप्त होते हैं। नमस्कार।